Dear students, welcome to Edu Hub online classes. मैं हूं जयंत। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे जो ये हाई लेवल मीटिंग थी, इस मीटिंग का क्या फाइनल डिसीजन आया है। तो दोस्तों आपने अभी तक बहुत सारे चैनल्स में घूम चुके होंगे और बहुत सारे चैनल से आपको बहुत सारी न्यूज़ मिल चुकी होगी, लेकिन दोस्तों मैं आपको एक ही न्यूज़ बताऊंगा जो बिल्कुल फैक्ट है, तो बहुत ही ध्यान से सुनना। सुनना क्या है दोस्तों कि अभी तक कोई भी फाइनल डिसीजन नहीं आया है, ठीक है, किसी तरीके का कोई भी फाइनल डिसीजन नहीं आया है। एक बात सुन के ध्यान रखना कि इस तरह की जो भी मीटिंग होती है दोस्तों, इस तरह की जो हाई लेवल की मीटिंग होती है, उस मीटिंग में केवल चर्चा ही होती है, सारे पक्षों को देखा जाता है, कोई डिसीजन नहीं लिया जाता है। डिसीजन लेने के लिए कहा गया है कि दो तीन दिन बाद हम डिस्कस करेंगे प्राइम मिनिस्टर के साथ में, जो कि हमारे मोदी जी हैं, उनके साथ डिस्कस करने के बाद जो है एक डिसीजन लिया जाएगा। लेकिन एक ट्वीट आया है दोस्तों board of secondary education Rajasthan का, जो मैं आपको बता देता हूं। भारत सरकार और राज्य सरकार के मध्य हुई आज की बोर्ड परीक्षाओं को लेकर बैठक में कोई भी अंतिम निर्णय नहीं लिया गया है। इस वर्चुअल मीटिंग में सभी राज्यों की बोर्ड परीक्षाओं पर अपने सुझाव साझा किए हैं, यानी कि क्या-क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती है, एग्जाम अगर कैंसिल होता है तो हम प्रमोट कैसे करेंगे, हम मूल्यांकन कैसे करेंगे, इन सब बातों पर चर्चा जरूर हुई है दोस्तों। ये कहा गया है, कुछ अपने सुझाव दिए गए हैं कि इन तरीकों से हम जो है इस जो है, अ, बच्चों को प्रमोट कर सकते हैं। तो दोस्तों एक एजेंडा बनाया गया है, एक पूरी फाइल तैयार कर ली गई है, लेकिन उस पर अभी तक मोहर नहीं लगी है। इसलिए यही कहा जा रहा है कि अभी तक कोई फाइनल डिसीजन निकल कर नहीं आया है। एक जून, अब एक जून को शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार क्लास 10th और 12th की एग्जाम पर लेगा निर्णय, यानी कि अब जो फाइनल डिसीजन आने वाला है आपका वो एक जून को आएगा। एक जून को हम फाइनल डिसीजन देंगे कि आपको एग्जाम कराना है या नहीं कराना है मित्रों। लेकिन इसमें रमेश जी ने साफ-साफ ये बात कही है कि हमें जो कि सबसे पहले देखना है बच्चों के स्वास्थ्य के बारे में, हम सबसे पहले बच्चों के स्वास्थ्य, बच्चों के हेल्थ के बारे में सोचेंगे। तो इस बात से स्पष्ट हो सकता है कि आपके एग्ज़ाम ना होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। और दूसरी बात, अगर आपके एग्जाम होते भी हैं तो बहुत ही सिंपल वे में आपके एक मार्कशीट, एक मूल्यांकन के लिए, एक फॉर्मेलिटी के लिए एग्जाम जरूर करवाया जा सकता है। और तीसरी बात ये हो सकती है कि सारे राज्य सरकार के ऊपर डाल दिया जाए, जिस राज्य के अंदर कोविड की जो सिचुएशन है उसके अकॉर्डिंग जो है निर्णय लिया जाएगा। 12th के बारे में एक और अपडेट है दोस्तों जो मैं आपको साथ, आपके साथ शेयर करूंगा। 12th के साथ तो ये बोला जा रहा है कि जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं उन्हीं के एग्जाम होने चाहिए। जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं आपके उन्हीं के केवल एग्जाम करा के और बहुत ही जल्दी जो है आपको फ्री कर दिया जाए, ये ही एक डिसीजन आ सकता है। इसके अलावा और कोई जो ऑप्शन जो है सरकार खुद के पास भी नहीं है, क्योंकि वैक्सीनेशन हो नहीं पा रही है और एग्जाम जो कंडक्ट करवाना सरकार के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। ठीक है, तो फ्रेंड्स इस तरह की अपडेट्स पाने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एकदम ट्रू और फैक्ट न्यूज ही आपको इस चैनल के माध्यम से मैं हमेशा प्रोवाइड कराता हूं। मुझे व्यू से मतलब नहीं है, मुझे एक ही चीज़ से मतलब है कि आपको हमेशा ट्रू और फैक्ट न्यूज मिले। दोस्तों I know कि आपका पूरा संडे आज बर्बाद हुआ है, पूरा संडे आप सुबह से लेकर शाम तक इसी बात की प्रतीक्षा कर रहे थे कि क्या जो है मीटिंग का रिजल्ट आएगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, कोई डिसीजन अभी आया नहीं है, लेकिन जल्दी डिसीजन आएगा इस बात के लिए आज ये मीटिंग हुई थी। जल्दी ही डिसीजन आएगा। 1 जून के लिए कहा है तो दोस्तों इतना जब वेट कर लिया है तो हम 1 जून तक भी वेट कर लेंगे। 1 जून को देखते हैं कि क्या डिसीजन आता है। तब तक आप मेरे चैनल से बने रहें, जुड़े रहें, सब्सक्राइब करते रहें, शेयर करते रहें, वीडियो लाइक करते रहें दोस्तों। Thank you, have a nice day, bye bye, जय हिंद।